दोस्तों आज है करवा चौत और ऐसे में हम आज के इस लाइव वीडियो में जानने वाले हैं आज चांद कब निकलने वाला है दोस्तों आज का चांद बहुत ही जादा महत्पूर्ण होता है साम को चांद को अर्ग दे कर करवा चौत में वरत खोला जाता है ऐसे में सभी को इंतिचार है कि आज साम में चान्द कम निकलेगा ऐसे में दोस्तो आज के इस लाइव वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं आपके सहर में, आपके राज में चान्द निकलने का सही समय क्या है दोस्तो हम आपको एक-एक करके अलग-अलग सहरों के बारे में जानकारी देंगे अलग-अलग गाओं के बारे में जानकारी देंगे तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंतक लाइव के साथ जुड़ कर देखते रहिएगा और हम लोग चान निकलने के समय के विसे में बात करें उससे पहले एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप कौन से राज से इस वीडियो को देख रहे हैं इसे कमेंट में जरूर लिखिए चलिए दोस्तों जानते हैं कौन से सहर में चांद कम निकलने वाला है दोस्तों आपको बता दे कि चान निकलने का समय इस बार साढ़े साथ बजे से ले करके नौ बजे तक है जहां कुछ सहरों में साढ़े साथ बजे ही चान निकल जाएगा तो कहीं कहीं यह नौ बजे भी निकलेगा ऐसे में चलिए जानते हैं चान निकलने का समय क्या है दोस्तो सबसे पहले हम लोग सुरवात करते हैं भारत की राजदानी दिल्ली से दोस्तो अगर आप लोग दिल्ली में रहते हैं और करवा चौत का वरत करते हैं तो आपको बता दे कि करवा चौत के चान निकलने का समय दिल्ली में 8 बचकर 15 मिनट पर है यानि कि आपको 8 बचकर 15 मिनट पर चान देखकर वरत को खोलना है दोस्तो अगला जो सहर है वह है जैपूर अगर आप जैपूर में रहते हैं या फिर जैपूर के आसपास 500 किलोमेटर के किसी भी गाउं में सहर में रहते हैं तो आपको बता दे कि वहाँ पर चान दिकलने का समय है 8 बचकर 5 मिनट पर जैपूर और वहाँ के आसपास सभी गाउं में चान दिकलने का समय है 8 बचकर 5 मिनट दोस्तो इसके बाद अगर आप लखनाओ में रहते हैं यानि कि यूपी के लखनाओ में तो वहाँ पर चान निकलने का समय है 7.14 लखनों के आसपास जो भी सहर है गौन है वहाँ पर 7.14 तक आप चान निकलने का समय मान सकते हैं दोस्तो वही अगर हम बात करें नौईडा की तो नौईडा में चान निकलने का समय है आठ बचकर 14 मिनट वही पर गुरगाउं में चान निकलने का समय है आसाम 8 बचकर 16 मिनट चलिए दोस्तो जानते हैं अब हम बिहार के बारे में दोस्तों बिहार में अगर आप पटना में रहते हैं तो पटना में चान निकलने का समय है 7.30 मिनट वही पर बिहार में आप कहीं और भी रहते हैं तो आप 7.20 से लेकर के 7.30, 7.35 या फिर 7.40 तक आस्मान में देख सकते हैं आपको चान दिख जाएगा इसके बाद आप ब्रत को तोड़ सकते हैं दोस्तों अगर हम बात करें फरीदाबाद की तो फरीदाबान में आज चान आठ बिच कर 4 मिट पर निकलेगा दोस्तों आपको बता दे की चान निकलने के समय में अगर आप इन सभी सहरों के आसपास में रहते हैं तो 5-10 मिट का अंतर होगा यानि कि अगर आप जैपूर के आसपास रहते हैं जैपूर में नहीं रह रहे हैं पटना में रह रहे हैं पटना के आसपास में रह रहे हैं तो इसमें 5-10 मिट का अंतर होगा तो ऐसे में आप पटना का समय जैसे 37 है तो आप 7,25 या 7,20 से आस्मान में देखना शुरू कर दीजे, आपको चांद दिखने लगेगा हो सकता है कि आपको 37 के बाद 7,40 में भी दिखे, इसी परकार से अलग-अलग सहरों का समय अलग-अलग है अगर हम बात करें पूरे भारत की तो पूरे भारत में जो आज 7,50 सांद से लेकर के 9 बजे के बीच जो है चांद आपको अलग-अलग सहरों में अलग-अलग समय पर दिखाई देगा दोस्तों आज का चांद बहुत ही जादा महत्पूर्ण है आज देश भर में जो भी वरती करवा चौत का वरत रख रहे हैं यह वरत महलाएं जो है साम में चांद देखकर ही चांद को अर्ग देखकर ही वरत खोलती है पूरे दिन निर्चला वरत रखती है तो ऐसे में आज का समय जो है आज के चान निकलने का समय बहुत ही जादा महत्पूर्ण है